17 जुलाई यानि मंगलवार जान ये कैसा रहेगा आपके लिए या दिन मेश राशी आपकी प्रकृती उस्सुक और अद्मिनिय हैं और आप किसी भी परकार का नियंतर पसंद नहीं कर दें आपको ऐसा करने की जरूरत भी नहीं है इसके स्तान की खुशी और प्यार दें और आपको भी बदले में बहुत खुशी मिलेगी अपनी काम की मारामारी वाली जिंदगी में अपने सहकरियों के साथ किसी छोटी सी यातरा पर जाकर आप रंग भी भर सकते हैं किसी भी काम को तुरन तयार होकर शुरू करने से पहले गंबीरता से तरकी कसोटी पर परक लेना ही ठीक होगा आपके लिए कल्पनात्मक सा समय है इसलिए रोमांस का आनंद ले रोमांस में कलपना लाने के लिए आपके लिए अच्छा होगा लेकिन अगर आप ओफिस में भी यही करने की कोशिश करेंगे तो परिणाम अच्छे नहीं होने वाले मिथुन राशी आपके किसी करीबी के जीवन में कुछ समस्या चल रही है और आज आपको उनकी बात सहनुबुती से सुननी पड़ेगी ऐसा हो सकता है कि आप इस आदमी की बाता से निराश और बेचैन सा अनुबव करें लेकिन आपको बिना किसी आलोचना के इस आदमी की सायता करनी चाहिए इससे आपके जीवन में बहुत महतपुन दोस्ती या सैजिदारी भी परभावित होने वाली है करक राशी आपकी एकागरता और विचार शक्ती इस समय अपने चरम पर है और इसलिए आप अपने आसपास के लोगों की स्थिती के बारे में और भी समवेदनशील है इसके लिए आपको कुछ छुकना ही क्यों ना पड़े सिंग राशी आपको समय फिलाल रेंगता हूँ मैसूस हो रहा है लेकिन धीरज रखें और अपनी उसुकता भी बनाए रखें हाला कि आपको अपने किसी वादे या किसी निजी संबंध की खातिर पुछ समय के लिए अपने लक्षे को एक तरफ करना पड़ सकता है अपने साथी के साथ विवादों और गलत फेहमियों से बचे अधिक परेशान ना हो थोड़ी सी योजना बना कर चलेंगे तो आप असानी से अपना एजेंडा पूरा कर पाएंगे कन्या राशी आप अपने आसपास के लोगों से अच्छी कायस साहता और पहचान की उमीद रख सकते हैं आप मजबूत आदार और आशावादिता से बरपूर हैं और नई परियोजनाओं के लिए बिलकुल तैयार हैं लेकिन आप में अभी भी अच्छी परियोजना को पहचानने की शमता बरकरार हैं इसके कारण आप केवल उनी परियोजनाओं में निवेश करेंगे जो भविश्य में काफी लाबकारी साबित होने वाली है तुला राशी यह समय मजे और स्वतंतरता दोनों में से किसी एक को चुनने का है अगर आप जिम्मेदार हैं तो आपको स्वतंतरा भी मिल ही जाएगी हाला कि अत्यादी परिश्रम के बाद भी आप अपनी मंजिल पर तो नहीं पोच पहेंगे लेकिन बाद में आपको इसका फल जरूर मिलेगा इसलिए परिश्रम करते रहें वित्य स्थिती के लिए भी परेशान ना हो समय के साथ सब कुछ ठीक होता जाएगा व्रिशिच कराशी आपके सामने इन दिनों कुछ नहीं चीज़े आई हैं अपने सामने आने वाली चुनोतियों का सामना करने के लिए तैयार रहें पूछे गए परशनों का जवाब भी दे आपको अभी और भी प्रियास करने हैं और इससे आपकी तरक्की भी मजबूत नीव पड़ेगे इन सब को बीच खुद को तरोताजा करना और खुश रखना आप बिलकुल भी ना भूले धनू राशी आपका अत्यादिक भावनात्मक होना और लोगों के लिए तो और मददकार हैं लेकिन इससे आप कई बार मुश्किल में भी फज़ जाते हैं ऐसी स्थिती से बाहर आने में अपने पार्टनर की मदद ले यह कुछ निजी और गुप्त बादचित करने का समय है वित्यल आप होने की उमीद है लेकिन अधिक जोकिम से बचें बोलने से पहले आप अवश्य सोच ले कहीं इससे आप किसी करीबी को निराश न कर दे मकर राशी आपको आज कोई अपरतिश अनुभव हो सकता है ऐसा नहीं है कि आप इससे परेशान ही होंगे लेकिन इससे आपको मन में हलचल जरूर मत जाएगी इससे आपको दृष्टिकोन में खासा बदलाव भी आ सकता है अपनी भावनाओ को व्यक्त करने से ना गबराए लेकिन यह समय अपनी भावनाओ से दूसरों की भावनात्मक मांगों को प्रात्मिक्ता देने के लिए अधिक उपयोग है कुम्ब राशी यह समय दोस्तों के साथ हलका फुलका समय गुजारने के लिए बहुत अच्छा है कोई पार्टी करें या शाम को मस्ती के साथ कुजरें आप पार्टी की जान बने रहेंगे इस दोरान आप किसी ऐसे व्यक्ती से भी मिलेंगे जिसकी रूचिया आप जैसी होंगी और वो आप जैसे कारे कल्पों का अनन्द लेगा आपको अपनी शम्ता का अनूबह भी होगा मीन राशी अगर कुछ लोग आपको नहीं समझ पा रहे हैं तो इससे अपना हरे काम समझने में अपना समय और उर्जा परबाद ना करे वो कभी भी नहीं मालने वाले आप काफी व्यस्त रहेंगे लेकिन आपको आने वाली जरूरतों के कारण पहले वाली योजनाओं में भी कुछ बदलाव करने पड़ सकते हैं स्थिती की मांग के अनुसार कारे करें रोजाना इसी परकार राशी संबंदी जहनकरियों को प्राप्त करने के लिए असल न्यूस को तुरण सबस्क्राइब करें आज के इस राशी फल को अनने लोगों के साथ शेयर करें लाइक वा कमेंट कर हमें अपनी समस्याओं के बारे में बताए जिनका हम जल से जल समाधा निकालेंगे